दोस्तों स्वागत है आपका the vision UPPSC channel में। मेरा नाम है शिवम चहल। दोस्तों आज हम लोग ज्योग्राफी का first lesson Indian river system को करेंगे। उससे पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को करीब 700-800 लोगों ने देखा है और उसमें करीब 50 या 60 लोगों ने ही सब्सक्राइब किया है चैनल को। देखिए दोस्तों, अगर आप मेरे वीडियो को आगे भी देखना चाहते हैं और जैसे ज्योग्राफी का ये फर्स्ट लेसन है, मैं अभी करीब 15 या 20 चैप्टर इसके होंगे पूरी ज्योग्राफी को कवर करने के लिए, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपके पास एक नोटिफिकेशन चला जाएगा, जिससे आप इजीली ओपन करके वीडियो को आपको पता लग जाएगा कि नेक्स्ट वीडियो आ गया है और आप सारे चैप्टर आराम से कवर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों indian river system को हम दो तरह से कवर करेंगे, एक उत्तरी भारत की नदियां और प्रायद्वीपीय भारत की नदियां। उत्तरी भारतीय मैदान की नदियों में सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र, और प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में जो नदियां पश्चिम की तरफ प्रवाहित हो रही हैं और जो नदियां पूर्व की तरफ प्रवाहित हो रही हैं। दोस्तों सिंधु नदी को हम लोग देखते हैं। पहले तो इम्पोर्टेंट ये है, आप याद रखिए, सिंधु जल समझौता जो है पाकिस्तान और भारत के बीच हुआ था 1960 में। अभी ये पिछले साल बहुत हाईलाइटेड रहा था, इंडिया ने कहा था कि हम लोग ये ट्रीटी तोड़ देंगे पाकिस्तान से। खैर ये थोड़ा अंतर्राष्ट्रीय समझौते या अंतर्राष्ट्रीय परिवेश को देखते हुए ये सब होते रहते हैं चीज़ें, लेकिन इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये संधि कब हुई थी, तो याद रखना ये 1960 में ये संधि हुई थी। और इस संधि में हुआ क्या था कि सिंध, झेलम, चिनाब और जो तीन नदियां थीं वो पाकिस्तान को दी गई थी, मतलब इसका पाकिस्तान यूज करेगा पानी का, और भारत को रावी, ब्यास और सतलुज नदी। देखिए पाकिस्तान को इन नदियों का पानी देने का मतलब ये नहीं था कि भारत इस पानी का यूज नहीं कर सकता, उसमें कुछ शर्तें थी। जैसे देखिए आप इरिगेशन पीने के लिए और छोटे हाइड्रो प्रोजेक्ट जो है उनके लिए आप पानी का यूज कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक शर्त जो रखी गई है पाकिस्तान के लिए कि जो पानी का जो फ्लो है आप उस पानी के फ्लो को मोड़ नहीं सकते, आप डैम बनाकर पानी को रोक नहीं सकते। तो ये शर्तें रखी गई हैं कि आप ये नहीं करेंगे, बाकी आप पानी को जो यूज़ करना है आप पानी के लिए, इरिगेशन के लिए, पीने के लिए, छोटे हाइड्रो प्रोजेक्ट्स के लिए, तो आप इनके लिए कर सकते हैं। वैसे अगर जब जब भारत डैम बनाता है इनके ऊपर अपने पावर के लिए, बिजली के हाइड्रो प्रोजेक्ट लगाता है, तो पाकिस्तान अड़गा जरूर लगाता है और इंटरनेशनल कोर्ट जो है उसमें जाता है, लेकिन पाकिस्तान को ज़्यादा हेल्प वहाँ से नहीं मिलती है, क्योंकि जो शर्तें हैं बस इंडिया पानी को रोकता नहीं है, पानी के जो फ्लो है उसको मोड़ता नहीं है ताकि दोबारा से पानी भारत में ही आ जाए, तो इसलिए ये वैलिड है और इंडिया हमेशा केस जीता है, लेकिन पाकिस्तान है वो जाता जरूर है हर बार लेके, लेकिन जीता इंडिया ही है। और दूसरा है रावी, व्यास और सतलुज, ये तीनों नदियां जो हैं भारत को मिली हैं। भारत इसका पूरा पानी यूज कर सकता है, फ्लो को भी रोक सकता है, जितना ज़रूरत होती है उतना उतना पानी आराम से यूज़ कर सकते हैं, जितना हमको डैम बनाना है या जो भी है। तो इस पे ये शर्तें लागू नहीं होती, जबकि इन पे ये लागू होती हैं। अब देखिए उत्तर से दक्षिण की तरफ मिलाने के लिए सिंधु होती है, सबसे पहले सिंधु है, फिर झेलम है, चिनाब है, रावी है और उसके बाद में ये सतलुज है। देखिए साउथ उत्तर से दक्षिण की तरफ इसका पूछ लिया जाता है कि बताइए कि उत्तर से दक्षिण तरफ मिलान कीजिए कि कौन कौन सी नदियां हैं, किस तरफ मिलती हैं। इंडस यहाँ इंदु जो सिंधु है वो आगे जाके पाक, पाकिस्तान में होके और ये अरेबियन सी जो है यहाँ पर गिर जाती है, तो आप ध्यान रखना। और दूसरा इंपॉर्टेंट है चिनाब जो है इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी है जो सिंधु में आगे जाके मिल जाती है। दोस्तों सिंधु की सहायक नदियों में पहले तो हम सिंधु का ओरिजिन देख लेते हैं। ये कैलाश मानसरोवर के पास से निकलती है ये सिंधु, और यहाँ पर आगे जाकर जास्कर पहाड़ियों से जास्कर रिवर निकल के इसमें मिलती है। फिर इधर सियाचिन ग्लेशियर से श्योक रिवर जो है वो आकर सिंधु में यहाँ लद्दाख रेंज के बाद मिलती है। फिर इसके लेफ्ट साइड से शुरू रिवर, ये कोई देशाई पर्वत है वहाँ पर, यहीं पे कारगिल भी है, यहाँ पर जो लोकेशन है ये कारगिल की है। तो देशाई पर्वत से निकलकर शुरू रिवर सिंधु में मिलती है। इस शुरू रिवर पे ही चूटक डैम बना हुआ है। आगे जाके गिलगित जो है ये इसकी लास्ट सहायक नदी है इंडिया में, उसके बाद ये पाकिस्तान चली जाती है और जाके अरब की खाड़ी में गिर जाती है। यहाँ हुंजा रिवर ये भी उसकी राइट तरफ से आके मिलती है। इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि शुरी रिवर जो है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ बह रही है, बाकी सारी नदियां जो हैं वो पूर्व से पश्चिम की तरफ। देखिए यहाँ पे जास्कर है, ये पूर्व से पश्चिम की तरफ जाके बह रही है, ये भी, ये श्योक भी है, लेकिन ये रिवर जो है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ यानी कि उल्टी तरफ जाके इससे मिल रही है। दूसरा ये है कि जो भारत में सिर्फ एक ही जिला है लेह, जिसके किनारे ये सिंधु है और किसी और जगह ये इंडिया में नहीं बहती है, एक ही डिस्ट्रिक्ट है लेह। दोस्तों अगली नदी है झेलम। झेलम नदी जो है बेरीनाग झील से निकलती है और श्रीनगर इसी के किनारे बसा हुआ है। इसकी दाहिनी तरफ से किशनगंगा आके मिलती है इससे, और झेलम नदी पर तुलबुल परियोजना यानी कि तुलबुल डैम बना हुआ है। देखिए इसमें और भी डैम है यहाँ बने हुए, लेकिन जो थोड़ा सा ट्रिक है ये याद करने का, झेलम में बीच में ला आता है, तो ये ला आप यहाँ तुलबुल के साथ में जोड़ के देख सकते हैं, तो ये आसानी से याद रहता है कि ये परियोजना जो है, ये तुलबुल जो परियोजना है वो झेलम से संबंधित है। ये छोटी सी tricks हैं आपको याद करने के लिए, क्योंकि सलाल बगलिहार और भी बहुत सारे डैम यहाँ पर जम्मू कश्मीर में हैं, तो चिनाब पे भी बने हुए हैं कुछ डैम और झेलम पे भी हैं कुछ डैम, तो आपको कन्फ्यूजन ना हो इसलिए बता दे रहा हूँ कि झेलम का ये हल्का सा ट्रिक बन सकता है आपका, तो इसको देख लेना आप।
दोस्तों, अगली नदी है चिनाब। चिनाब की दो शीर्ष सहायक नदियाँ हैं, चंद्रा और भागा। चंद्रा जो है जोजिला पास से निकलती है और भागा जो है बारालाचा पास से निकलती है। देखिए, जोजिला पास जो है वो जम्मू कश्मीर में है, बारालाचा है पास जो है वो हिमाचल प्रदेश में है। और ये दोनों चंद्रा और भागा दोनों मिलके चिनाब नदी को बनाती हैं। चिनाब नदी पर तीन डैम बने हुए हैं, दुलस्ती, बगलिहार और सलाल बाँध। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बाँध है ये और बहुत बार पूछा जाता है दुलस्ती, बगलिहार या सलाल ये किस नदी पर है बने हुए, तो आप यहाँ याद रखना। और ये पास भी मैं आपको आगे कराऊंगा, फिलहाल अभी बता दे रहा हूँ जोजिला पास जो है जम्मू कश्मीर में है, बारालाचा जो है वो हिमाचल प्रदेश में है। दोस्तों, अगली जो नदी है वो है रावी। हिमाचल प्रदेश में रोहतांग पास से ये निकलती है और ये नदी पीर पंजाल और धौलाधर के बीच बहती है। यहाँ आप देख सकते हैं ये रावी रिवर है, यहाँ पर ऊपर पीर पंजाल रेंज है और नीचे धौलाधर रेंज है। इन दोनों के बीच बह के ये आगे जाके मिलती है। दोस्तों, अगली जो नदी है वो है ब्यास। रोहतांग दर्रे के पास से ये निकलती है पीर पंजाल के दक्षिण से और हरिके बैराज में जाके सतलुज से मिल जाती है। ब्यास की एक सहायक नदी है, इसका नाम है पार्वती और यहीं पे एक जो कुल्लू बहुत फेमस पर्यटन स्थल है वो यहीं पे है। ब्यास पर दो बांध बने हुए हैं, पोंग और हरिके बांध, ये दोनों ब्यास पे ही हैं। ये नदी पूरी तरह से भारत में बहती है क्योंकि ये यहाँ पे देखिए आप ओरिजिनेट होके बह के और ये सतलुज में मिल जाती है और सतलुज ही फिर आगे बहती है, यानी कि ये पूरी तरह से भारत में ही बहती है। दोस्तों, अगली नदी है सतलुज। सतलुज मानसरोवर के निकट राक्षस ताल से निकलती है और भारत में सिपकिला दर्रा जो है वो हिमाचल प्रदेश में है, उसके माध्यम से भारत में प्रवेश करती है। ध्यान रखना है, सतलुज की एक सहायक नदी है, इसका नाम है स्पीति, वो यहाँ हिमाचल में इसमें मिलती है। और सतलुज पर तीन डैम बने हुए हैं, सॉरी दो डैम है, नेपता झाकरी और भाखड़ा नांगल। दोस्तों, उत्तरी भारत की नदियों में हम लोग सिंधु को ख़त्म कर चुके हैं। अब हम गंगा नदी के तंत्र को देखेंगे। दोस्तों, गंगा के प्रवाह तंत्र में हम लोग देखेंगे। देखिए दोस्तों, बहुत ध्यान से आपको देखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है गंगा रिवर सिस्टम। बहुत क्वेश्चन बनता है इससे। एक दो बार आप इसको देखेंगे, पढ़ेंगे, आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा, बट थोड़े टाइम के बाद में आप दो बार, तीन बार, चार बार इसको देखेंगे, बहुत आराम से एक एक चीज़ आपको एकदम रट जाएगा। बट सिर्फ मैपिंग के साथ करिए, कभी अकेले इसको मत पढ़िए। मतलब लिखा हो गई उसको पढ़ लिया आपने और सोच लिया कि मुझे याद हो जाएगा, नहीं याद होगा। पूरा रिवर सिस्टम मैपिंग के साथ आप कवर करें, ये आपको हंड्रेड परसेंट याद होगा। मैंने जितना आसान हो सकता है मैंने कोशिश की है इसको बनाने में, और आपको एकदम से मैप के साथ में मैं समझाने की कोशिश करूँगा। देखिए पहला जो है सबसे ऊपर आपको दिख रहा है टॉप पे बद्रीनाथ। बद्रीनाथ से जो है अलकनंदा नदी, यहाँ लिखा है अलकनंदा नदी बद्रीनाथ से निकलती है। तो ये देखिए बद्रीनाथ सबसे ऊपर टॉप पे है और यहाँ से ये निकल के अलकनंदा आगे की तरफ बहती हैं। फिर उसके बाद देखिए पिंडारी नदी नंदा देवी से निकलती है। देखिए ये रहा ये पिंडारी और यहाँ ये नंदा देवी से निकल के आगे की तरफ बढ़ रही है। मतलब सबसे पहले बद्रीनाथ, फिर नंदा देवी और नंदा देवी से पिंडारी निकल के आगे बहती है। आगे देखते हैं, यहाँ लिखा है देखिए मंदाकिनी नदी केदारनाथ से निकलती है। देखिए केदारनाथ ये रहा, केदारनाथ से ये मंदाकिनी नदी है, ये आगे जाके यहाँ पर मिलती हैं। फिर सबसे जो बाद में है वो गंगोत्री से भागीरथी निकलती हैं। देखिए ये गंगोत्री है और गंगोत्री के बाद में ये भागीरथी निकल के यहाँ पर आगे जाके मिल जाती हैं। देखिए जो मेन जो नदी है जो आगे तक बहती रहती है वो है अलकनंदा। अलकनंदा देखिए आगे तक चल रही है, बाकी सारी नदियां जो हैं वो अलकनंदा से आके मिलती हैं। सबसे पहले पिंडारी, फिर मंदाकिनी और फिर भागीरथी। तो यहाँ पर जैसे कर्णप्रयाग, रुद्रप्रयाग, देवप्रयाग भी है, वो मैं आप आगे समझाऊंगा, लेकिन यहाँ सबसे पहले याद रखें कि कौन सी नदी कहाँ से निकल रही है। मंदाकिनी नदी अभी फेमस रही थी बिकॉज केदारनाथ आपको पता है तो एक दो साल पहले बहुत बड़ी बाढ़ आई थी यहाँ पर। वो केदारनाथ के पास जो झील जो पानी था वहाँ से बहुत सारा इकट्ठा होकर एक साथ में लैंडस्लाइड कर गया वहाँ पे और बहुत कैजुअलिटी हुई थी वहाँ पे। तो ये इसलिए मंदाकिनी अभी दो साल फेमस थी। तो क्वेश्चन भी आया था UPPSC के ऊपर। तो यहाँ सबसे पहले एक बार मैं और देखता हूँ, बद्रीनाथ से अलकनंदा, फिर नंदा देवी से पिंडारी, केदारनाथ से मंदाकिनी और गंगोत्री से भागीरथी। दोस्तों क्वेश्चन आता है कि यहाँ देखिए चार प्रयाग दिए हैं, विष्णु प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग और देवप्रयाग। इसमें पूछता है कि कौन कौन सी नदियों के मिलने से, दो नदियों के मिलने से ये प्रयाग बनते हैं। देखिए सबसे पहले ऊपर से हम शुरू करते हैं देखना, धौली गंगा प्लस अलकनंदा नदी, ये रही धौली गंगा नदी और अलकनंदा, इन दोनों के जो मिलने से ये विष्णु प्रयाग बनता है जो सबसे ऊपर है। उसके बाद पिंडारी नदी, ये जो है पिंडारी नदी यहाँ है, और अलकनंदा जो मेन स्ट्रीम है, अलकनंदा से कर्णप्रयाग बनता है। पिंडारी से ये देखिए यहाँ पर ये कर्णप्रयाग बन गया। और उसके बाद में मंदाकिनी नदी प्लस अलकनंदा, मंदाकिनी, और ये रही मंदाकिनी नदी, और यहाँ पर जो है रुद्रप्रयाग बनती है, बनता है। उसके बाद है भागीरथी नदी जो ये है प्लस अलकनंदा, यहाँ पर देवप्रयाग बनता है। इसके बाद इनके मिलने के बाद ये गंगा के नाम से आगे बहती है। दोस्तों इम्पॉर्टेंट है, बहुत बहुत बार क्वेश्चन बनता है इस पर। आ, थोड़ा tricks मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए यहाँ विष्णु लिखा हुआ है, विष्णु प्रयाग, भगवान को सबसे ऊपर रखिए धौली गंगा प्लस अलकनंदा। हम तो सबसे पहले जानते हैं कि बद्रीनाथ सबसे ऊपर है और वहाँ से अलकनंदा निकलती है। अलकनंदा तो मेन है, अलकनंदा तो इसमें जब भी ऑप्शन होगा तो अलकनंदा तो होगी साथ में। बाद में इन सारी नदियों को आप कैसे मिलाते हैं ये ऑप्शन में दिया होगा। देखिए सबसे पहले धौली गंगा, विष्णु प्रयाग आपको याद रखना है कि सबसे ऊपर है, साथ में धौली गंगा जब मिल जाती है उससे तो हम वहाँ पर विष्णु प्रयाग बन जाता है। अगला देखते हैं कर्णप्रयाग कैसे बनता है। ये देखिए यहाँ पर ये कर्णप्रयाग है, कर्णप्रयाग पर पिंडारी प्लस अलकनंदा। देखिए अड़ा अड़ा आ रहा है वहां पर, आप हल्का सा यहाँ मैचिंग कर सकते हैं, ये ज़्यादा तो नहीं है लेकिन थोड़ा याद करने के लिए कुछ नहीं होता है। हल्की सी tricks भी अगर आपको हेल्प कर जाती है तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ईजिली आराम से हो जाता है। तो यहाँ थोड़ा इसको मैचिंग करके रखिए तो यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं होगी। दूसरा देखिए मंदाकिनी नदी प्लस अलकनंदा। मंदाकिनी नदी को मैंने ऐसे यहाँ पर रेगुलेट किया था कि जब बाढ़ आई थी वहाँ पर तो बाढ़ से बहुत ज़्यादा कैसे बहुत लोग मरे थे, तो रुद्रप्रयाग मैंने इसलिए रखा, रुद्र रखा, रुद्र देखिए बाहर रुद्र जो होता है गुस्से के लिए यूज़ किया जाता है, तो मंदाकिनी नदी को आप गुस्से के लिए यूज़ करोगे तो रुद्रप्रयाग इजीली बन रहा है, रुद्रप्रयाग प्लस अलकनंदा से। तो यहाँ पर ये हल्का सा ट्रिक है याद करने का। यदि सबसे बाद में जो है भागीरथी नदी प्लस अलकनंदा जो है देवप्रयाग जो सबसे नीचे है यहाँ पर आके मिलती है। तो दोस्तों इस तरह से आप याद कर सकते हैं इसको, एक हल्की सी कोशिश है मेरी। बाकी आप अगर आप कोई अच्छी ट्रिक बना सकें इससे तो आप देख सकते हैं इसको, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसकी ट्रिक जरूर बनाइए आप इसको कैसे याद कर सकें। दोस्तों गंगा प्रवाह तंत्र की जो सारी नदियां हैं वो हम एक एक करके देखेंगे। इसमें बाईं तरफ से मैं पहले बता दूं आपको, बाईं तरफ से जो नदी मिलती है रामगंगा, गोमती, घग्गर, गंडक और कोसी। और दाईं तरफ से जो नदियां मिलती हैं यमुना, सोन। सोन दाहिनी तरफ से मिलती नहीं है, सोन एक वितरिका है गंगा की, जो गंगा से निकलकर बहती है, कोलकाता इसका किनारे है। दोस्तों इसमें बाईं तरफ से मिलने वाली जो नदियां हैं वो हम सबसे पहले देखेंगे, जिसमें यहाँ पर देखिए जो नदियों के नाम हैं मैंने कलर करके रखे हुए हैं और उसी हिसाब से वहाँ जैसे रामगंगा जो है वो यहाँ सबसे पहले रामगंगा इसमें मिल रही है, और उसके बाद में जो गोमती है, गोमती यहाँ लखनऊ में, ये लखनऊ इसके किनारे है, गोमती यहाँ मिलती है। साथ में घग्गर जो है वो ये है, और गंडक ये है, और सबसे बाद में यहाँ पे जो दी हुई है ये कोशी यहाँ पर नीचे। दोस्तों अगली जो नदी है वो है रामगंगा। रामगंगा उत्तराखंड के गढ़वाल जिले से निकलती है और आगे जाके उत्तर प्रदेश में ये गंगा से मिल जाती है। बाद में दूसरी एक है गोमती नदी। गोमती नदी उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले से निकलती है और कन्नौज के पास जाके ये गंगा से मिल जाती है। लखनऊ जो है गोमती नदी के किनारे ही बसा हुआ है।
दोस्तों, अगली जो नदी है वो हम देखेंगे वो है घाघरा। देखिए, घाघरा का जो ओरिजिन होता है वो गुरला मंदाता पीक है, माउंट सरोवर के साउथ से, मतलब दक्षिण से। और आगे जाके इसकी दो धाराएँ मिलती हैं, काली और करनाली। काली और करनाली मिलके ये घाघरा बनती है। और घाघरा में आगे जाके एक नदी है राप्ती, जिसके किनारे गोरखपुर इसके किनारे बसा हुआ है, राप्ती नदी के किनारे। और देखिए, कंफ्यूजन होता है कि सरयू नदी कौन सी है, घाघरा कौन सी है, सरजू कौन सी है और शारदा कौन सी। देखिए, ये सारी एक ही नदियाँ हैं। उत्तर प्रदेश में सरयू के नाम से इसको जाना जाता है और सरयू नदी इंपॉर्टेंट है। सरयू के किनारे अयोध्या और फैजाबाद दोनों जो हैं सरयू नदी के किनारे ही बसे हुए हैं। यहाँ पर सरयू नदी की प्रमुख सहायक नदी जो थी, जो है राप्ती है, जो उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले के बरज नामक स्थान पर इससे मिल जाती है। तो कंफ्यूज नहीं करना है इसमें, सरयू, घाघरा, शारदा एक ही है और राप्ती इसकी सहायक नदी है। दोस्तों, अगली जो नदी है वो है गंडक। गंडक नेपाल और तिब्बत सीमा के पास से निकलती है और काली गंडक और त्रिशूली दो इसकी सहायक नदियां हैं। काली गंडक ये रही अब और त्रिशूली, और ये दोनों जो है मिल जाती हैं, फिर ये गंडक बन के आगे बहती है और पटना के बिहार में पटना के पास जाके ये गंगा में मिल जाती है। दोस्तों, अगली जो नदी है वो है कोशी। बहुत इंपॉर्टेंट है ये नदी। सात धाराओं के मिलने से नदी का निर्माण होता है, इसलिए इसको सप्तकोशी भी कहा जाता है। माउंट एवरेस्ट के गोसाई थान चोटी से ये नदी निकलती है। इस नदी को बिहार का शोक भी कहा जाता है। बिहार में भागलपुर के पास जाकर ये गंगा से मिल जाती है। ध्यान रखना है, भागलपुर के पास जाकर ये गंगा से मिलती है और गोसाई थान से ये निकलती है। दोस्तों, अब हम लोग गंगा तंत्र में जो दाईं तरफ से जो नदियां मिलती हैं उनको देखेंगे। अब तक हमने बाईं तरफ की नदियां देखी थी, अब दाईं तरफ से देखते हैं। यमुना, यमुना सबसे बड़ी सहायक नदी है गंगा की और यमुनोत्री ग्लेशियर से ये निकलती है, बंदरपूंछ चोटी जो है। और इसकी जो सहायक नदियां हैं वो दाईं तरफ से मिलती हैं। टोंस, टोंस देखिए काफ़ी ऊपर मिल जाती है उससे, ओरिजिन के थोड़ा बाद से आके ही टोंस इससे मिलती है सबसे पहले दाईं तरफ से। और फिर चंबल, सिंध, बेतवा, केन। कुछ शहर जो इसके किनारे बसे हुए हैं, दिल्ली, मथुरा, आगरा, इटावा, कालपी और इलाहाबाद। दिल्ली, मथुरा, आगरा, इटावा, कालपी और इलाहाबाद। ध्यान रखना है ये शहर गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं। देखिए, अब दाहिनी तरफ से अगर हम इनकी जो सहायक नदियां हैं, यमुना की ये सहायक नदियां हैं, चंबल, सिंध, बेतवा, केन। देखिए नाम लिखा हुआ है, ये जो क्रम मैं आपको बता रहा हूँ, इस क्रम से क्वेश्चन पूछा जाता है कि यमुना की जो सहायक नदियाँ हैं उनका क्रम नॉर्थ से साउथ यानी कि उत्तर से दक्षिण की तरफ सही से बताइए कि कैसे कौन पहले मिल रही है कौन बाद में, फिर तीसरे नंबर पे या चौथे नंबर पे। तो आपको एक लाइन में इसको याद रखना है, चंबल, सिंध, बेतवा, केन, ये चार नदियाँ हैं, मिलती हैं चारों इनसे यमुना से जाके। बहुत इजी है आपको इस चार को जो एक लाइन में याद रखना, और इससे क्या है आपका क्रम भी कंप्लीट हो जाएगा और कौन सी नदी यमुना की सहायक है या नहीं है तो वो भी हम आसानी से, बहुत बार कंफ्यूजन होता है सिंध और सोन के चक्कर में, देखिए कंफ्यूज नहीं करना है। सिंध जो है यहाँ चंबल, सिंध, बेतवा, केन, यहाँ चारों याद रखेंगे तो सिंध इसके साथ आ जाएगी तो यमुना की सहायक हो जाएगी, जबकि जो सोन है वो गंगा की सहायक है ना कि यमुना की सहायक है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है और सिंध और सोन में कंफ्यूजन होता है, क्वेश्चन गलत हो जाता है, तो यहाँ आपको ध्यान रखना है इस पे। दोस्तों अगली जो नदी है वो है सोन नदी। जैसे मैंने अभी पिछली बार बताया था, सोन नदी गंगा की सहायक नदी है और ये जो है सोन नदी अमरकंटक एमपी से निकलती है और आगे जाके गंगा में ये मिल जाती है। सोन की जो सहायक नदी है वो रिहंद है, जो रामगढ़ हिल छत्तीसगढ़ से निकलती है और जाके आगे सोन में मिल जाती है। गोविंद वल्लभ पंत सागर जो बना है वो रिहंद नदी पर ही बना हुआ है। दोस्तों अगली जो है हुगली नदी। देखिए हुगली दाईं तरफ से एक वितरिका है गंगा की, ये गंगा की सहायक नहीं है, ये गंगा से एक जो धारा निकल निकल के जाती है वो हुगली है और हुगली के किनारे कलकत्ता शहर बसा हुआ है और ये आगे जाके बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो ध्यान रखना है एक वितरिका है गंगा की, गंगा की कोई सहायक नदी नहीं है ये। दोस्तों गंगा के साथ में हम यमुना की एक सहायक नदी देख लेते हैं। इसमें चंबल नदी है, ये एमपी के मऊ के पास विंध्य पर्वतमाला से ये निकलती है, इटावा के पास यमुना से ये मिल जाती है और इसकी सहायक जो नदियां हैं बनास, पार्वती और ये काली सिंध। तो ये थोड़ा गलत लिख गया है, यहाँ काली सिंध है ये, जैसे आप दिखाया है बनास जो है ये इम्पोर्टेंट रिवर है राजस्थान और एमपी की, और यहाँ पे काली सिंध इसमें दाईं तरफ से और पार्वती दाईं तरफ से, तो ये सहायक हैं तीन नदियां बनास, पार्वती और काली सिंध चंबल नदी की, और चंबल नदी जो है सहायक नदी है यमुना की। दोस्तों आगे हम कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। एक क्वेश्चन UPPCS मेंस 2015 में क्वेश्चन आया था जीएस फर्स्ट पेपर में कि कालपी शहर किस नदी के किनारे है। आपको मैं नहीं बताऊंगा आंसर क्या है, जबकि मैंने अभी बताया है पीछे कि कालपी किसके किनारे है। तो आप जब ये वीडियो को देखें तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि कालपी किस नदी के किनारे है।
दोस्तों, एक और क्वेश्चन है आपके लिए, हिमाचल प्रदेश से गुजरने वाली नदियाँ आपको बतानी है कि इनमें से कौन-कौन सी ऐसी नदी है जो हिमाचल प्रदेश से होकर गुजरती है। ब्यास चिनाब, ब्यास रावी, चिनाब रावी सतलुज, चिनाब रावी सतलुज ब्यास और यमुना। तो आप कमेंट में जब भी इस वीडियो को देखें तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ कि कौन-कौन सी जो नदियाँ हैं वो हिमाचल प्रदेश से होके बह रही हैं। दोस्तों, हम लोग सिंधु नदी, गंगा नदी के प्रवाह तंत्र को कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम आगे ब्रह्मपुत्र नदी को देखते हैं। दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी कैलाश रेंज में चेमयुंगदुंग ग्लेशियर से निकलती है। तिब्बत में इसे यारलांग सांगपो कहते हैं और भारत में जब ये अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है तब इसका नाम दिबांग होता है। दोस्तों, आगे हम लोग देखते हैं जब ये नदी आगे बहकर असम में प्रवेश करती, असम में एक जिला है सदिया, सदिया में जब ये बहती है तब इसका नाम ब्रह्मपुत्र पड़ता है और इसके नाम से ये आगे की तरफ बहती है। इसकी जो सहायक नदियाँ हैं उसमें हम देखते हैं कि बाईं तरफ से जो नदियाँ इससे मिलती हैं, तो देखिए ये नदी का जो फ्लो है इस टाइप से है और ये बाईं साइड हो गया और ये राइट साइड हो गया। तो बाईं तरफ से जो नदियाँ बहती हैं, दिबांग जो ये नदी दी हुई है, फिर लोहित है जो यहाँ दी हुई है, फिर धनसिरी है और कपिली। देखिए धनसिरी जो रिवर है वो नागा हिल है, ये नागा हिल से निकल के ये आगे बहती है। और जो कपिली जो रिवर है वो यहाँ वरेल रेंज है, वरेल रेंज से निकल के ये कपिली है जो ब्रह्मपुत्र में मिल जाती है। दूसरी तरफ अगर हम दाईं तरफ से देखें तो कामेंग नदी मानस महत्वपूर्ण नदी है, ये है जो मानस यहाँ से निकलती है ये यहाँ पे, और तिस्ता यहाँ से जो निकलती है तो तिस्ता है सुबनसिरी, ये जो लोकेशन यहाँ दिया हुआ है सुबनसिरी की है। तो बाईं तरफ से जो नदियाँ हो गई वो दिबांग, लोहित, धनसिरी और कपिली। याद रखना है कपिली वरेल रेंज से निकलती है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि कपिली कहाँ से निकलती है, तो वरेल रेंज यहाँ पर दी हुई है, इससे निकलती है। और धनसिरी जो है नागा हिल से निकलती है। और बाईं तरफ से मानस और सुबनसिरी, कामेंग और तिस्ता ये जो है वो दाईं तरफ से इससे मिलती हैं।
दोस्तों, आगे की तरफ बहते हुए जब ब्रह्मपुत्र जाती है तो जमुना के रूप में प्रवेश करती है बांग्लादेश में। देखिए, एक बार मैं फिर से आपको इस ब्रह्मपुत्र के जैसे जैसे नाम बदलते जाते हैं उसको एक बार फिर से रिवीजन करा देता हूँ। तिब्बत में जब ये नदी बहती है तब इसको यारलुंग सांगपो कहते हैं, और जब ये अरुणाचल प्रदेश में आती है तब इसका नाम दिबांग हो जाता है। जब ये असम पहुंचती है सदिया जिले में तब ये ब्रह्मपुत्र कहलाती है, और जब ये प्रवेश करके बांग्लादेश में बहती है तब इसका नाम जमुना हो जाता है। आगे देखते हैं गंगा प्लस जमुना। देखिए यहाँ पर ये जो ब्रह्म, ये ब्रह्मपुत्र जो है यहाँ से इंडिया से निकल के जैसे ही ये अब बांग्लादेश में आ चुकी है, बांग्लादेश ये है, बांग्लादेश में यहाँ पर ये देखिए जमुना लिखा हुआ है। बांग्लादेश में जब ये आती है तब यहाँ देखिए गंगा की एक धारा जो है, एक धारा तो गंगा की जो है हुगली के रूप में बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है, और दूसरी एक धारा जो है वो बांग्लादेश की तरफ को चली जाती है। जो गंगा की दूसरी धारा है वो और जमुना दोनों मिल के पद्मा के नाम से बहती है। देखिए पद्मा का जो रीजन है बहने का ये है, यहाँ से और यहाँ तक इतनी दूरी तक जो तय करती है ये पद्मा के नाम से तय करती है। बाद में एक बांग्लादेश की एक दूसरी जो नदी है मेघना, मेघना आगे बहते हुए आगे पद्मा से मर्ज कर जाती है, यानी कि मिल जाती है, और उसके बाद में जब ये बे ऑफ बंगाल में जब ये डेल्टा बनाती है तब ये मेघना के नाम से बनाती है। देखना याद रखना है क्रम से इसको, गंगा पहले तो ये देखिए ब्रह्मपुत्र जो है जमुना के नाम से बहती है, फिर गंगा की एक धारा प्लस जमुना मिलके पद्मा बन जाती है जो यहाँ की जो दूरी तय करती है। उसके बाद में पद्मा प्लस मेघना जो दूसरी धारा है, एक दूसरी नदी है मेघना, पद्मा से जब मिलती है तब ये मेघना के नाम से आगे की तरफ बहती है और इसी के नाम से बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। क्वेश्चन आता है कि ब्रह्मपुत्र नदी किस नाम से बे ऑफ बंगाल में गिरती है, तो याद रखना मेघना के नाम से। अब देखिए गिरने वाली बात कैसे याद रखनी है इसमें, मेघना यानी मेघ होता है बारिश, बारिश जब गिरती है तो थोड़ा सेंस मतलब लग जाता है ट्रिक कि हाँ भाई इस नाम से ये जो है गिरती है। तो याद रखना आप इसको कि क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि ब्रह्मपुत्र को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है और वो किस नाम से वो है जो बे ऑफ बंगाल में यानी कि बंगाल की खाड़ी में ये नदी गिरती है। दोस्तों आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन और है, UPPSC ने एक क्वेश्चन पूछा था, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का बनाने का मेरा मतलब यही है कि आपको ये पता लग सके कि क्वेश्चन किस तरह से बनते हैं। देखिए क्वेश्चन इस तरह से है कि निम्नलिखित नदियों पर विचार करें, बराक, लोहित, सुबनसिरी, अरुणाचल प्रदेश की में ये नदियां कौन-कौन सी नदियां जो है अरुणाचल प्रदेश में बहती हैं, तो आपको बताना है। कमेंट में आप बताइए जब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे कि ये नदियां जो हैं अरुणाचल प्रदेश में बहती हैं। नीचे आपको ऑप्शन दिया हुआ है केवल एक, दो और तीन, एक और तीन और तीनों नदियां। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं क्या आंसर होगा इसका।
तो दोस्तों, आज हम लोगों ने उत्तरी मैदान की नदियों को ख़त्म कर लिया है। अब जो दूसरा सेक्शन हमारा बचा हुआ है वो प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हैं, जो नदियां पूर्व की तरफ बहती हैं और पश्चिम की तरफ बहती हैं। दोस्तों, मैं आगे भी ज्योग्राफी से ज्योग्राफी के सारे चैप्टर जो है कवर करूंगा, सबका वीडियो बनाऊंगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप वो नहीं करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन नहीं आएगा और आगे की जो वीडियो है हो सकता है आप अगली बार सर्च कर, देखिए यूट्यूब पे करोड़ों वीडियो पड़ी हुई हैं। आप जब तक सब्सक्राइब अगर कर भी लेंगे उसके बावजूद भी अगर आप प्रेस नहीं करेंगे उसको, तो बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं आएगा और दूसरी वीडियो आपको नहीं मिल पाएंगी। तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में, आप कमेंट में ज़रूर बताएं। जितने भी लोग वीडियो देखें कमेंट में कुछ तो जो है कमेंट करें, वो लोग बोलें, वीडियो के बारे में बताएं। और कोई ऐसा टॉपिक जो उस पर आप वीडियो बनवाना चाहें आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना। Thank you.